तेलंगाना विधानसभा चुनाव में इस बार YSR TelanganaParty की प्रमुख और आंध्र प्रदेश के सीएम YS जगन मोहन रेड्डी की बहन YSSHARMILA ने चुनाव नहीं लड़ने का फैसला किया है। उन्होंने कहा वह चुनाव नहीं लड़ेंगी और बजाय इसके CONGRESS पार्टी का समर्थन करेंगी, क्योंकि KCR Rao को सत्ता से हटाना चाहती है। उन्होंने कहा कि उनके चुनाव नहीं लड़ने से वोटों का बंटवारा नहीं होगा। उन्होंने मीडिया में जारी किए गए एक बयान में कहा कि YSR TelanganaParty ने एक अहम फैसला लिया है। वाईएसआर को लगता है कि अगर हमें इन वोटों में केसीआर को हटाना है तो यह जरूरी है कि चुनावों में मतों का बंटवारा नहीं हो। इसके लिए हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, बल्कि CONGRESS पार्टी का समर्थन करेंगे। YSSHARMILA के CONGRESS का समर्थन करने की अटकलें तभी से लगाई जा रही थी जब वह दिल्ली में आकर SONIAGANDHI और RAHULGANHI से मुलाकात की थी, जिससे मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव के फायदे हो सकते हैं। YSR TelanganaParty ने एक बेहद अहम फैसला लिया है। बीआरएस के सीट से हार की कहानी लिखने में यह महसूस किया कि CONGRESS पार्टी के पास एक मौका है और इस स्तर पर सत्ता विरोधी वोटों का कोई भी विभाजन केसीआर को पद से हटाने में बाधा होगा। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी ने राव के नेतृत्व वाली बीएस, बीआरएस के भ्रष्ट और जन विरोधी शासन का समाप्त करने के लिए बलिदान देने का फैसला किया है। कई सर्वेक्षणों और जमीनी रिपोर्ट के अनुसार यह महसूस किया गया कि विधानसभा चुनाव में हमारी भागीदारी कई निर्वाचन क्षेत्रों की CONGRESS के वोट शेयर के सीधा असर करा है। इसलिए YSR TelanganaParty ने तेलंगाना विधानसभा में चुनाव नहीं लड़ने का बलिदान देने का फैसला लिया है। भारत निर्वाचन आयोग ने 30 नवंबर को होने वाले तेलंगाना विधानसभा चुनाव में 3 नवंबर 2023 को इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। इसे तेलंगाना राजपत्र में प्रकाशित किया गया है। अधिसूचना के अनुसार चुनाव के लिए नामांकन दायर करने की प्रक्रिया आज से शुरू हो जाएगी और 10 नवंबर तक सुबह ग्यारह बज के बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक स्वीकार किए जाएंगे। चुनावी कार्यक्रम के अनुसार उम्मीदवारों द्वारा दाखिल नामांकन पत्रों की जांच 13 नवंबर को की जाएगी और नाम वापस लेने की आखिरी तारीख 15 नवंबर है। नामांकन दाखिल करते समय निर्वाचन अधिकारी आरओ के कार्यालय से 100 मीटर की परिधि के भीतर उम्मीदवारों के काफिले के केवल 3 वाहनों को जाने का अनुमति दिया जाएगा, जबकि आरओ के कमरे के अंदर चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार सहित केवल 5 व्यक्तियों को जाने की अनुमति है। वहीं YSSHARMILA ने अपने दिल्ली यात्रा के बाद उन्होंने कहा कि मैं लोगों की स्थिति में सुधार के लिए सब कुछ कर रही हूं ताकि तेलंगाना की गठन में उन्हें फायदा हो।